Dear student, Shriram academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे एआरओ का ऑनलाइन फॉर्म किस प्रकार भरना है। तो सबसे पहले आप लोगों को आर्मी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot join Indian army dot N I C dot in पे आपको क्लिक करना है।
Indian army, Indian.
जय हिंद डियर स्टूडेंट, Shriram academy में आप सभी का एक बार हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि ऑनलाइन फॉर्म किस प्रकार भरना है। तो सबसे पहले आपको join Indian army dot N I C dot in पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ये वेबसाइट डालोगे तो आपके सामने एक होम पेज आएगा। तो उस होम पेज में आपको सबसे पहले ऊपर ही ऊपर दिया गया है अग्निपथ अग्निवीर का ऑप्शन दिया गया है। इस ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार स्लाइड के रूप में आपको दिखाई देगा। तो जिन बच्चों ने अभी रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन में आपकी अपनी सारी डिटेल भरनी है और डिटेल आपको टेंथ की मार्कशीट के अनुसार ही भरनी है।
जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का एक पेज खुलेगा। तो उस पेज में एक यहाँ पे न्यू रजिस्टर, जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो बच्चे यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे जाके क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पेज खुलेगा। उस पेज में डिटेल्स वगैरह जो चाहिए वो आपको भरनी है। उसके बाद में जो दूसरा टैब है यहाँ पे ऑलरेडी रजिस्टर्ड, यानी जिन बच्चों ने पहले से रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो वो यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी डालेंगे और उसके बाद में यहाँ पे जो आप लोगों ने पासवर्ड क्रिएट किया है, जिसमें आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया है, तो आपको पासवर्ड डालने हैं और उसके बाद में आपको कैप्चा कोड डालने हैं। तो मैं आप लोगों को एक बार दिखा रहा हूँ कि किस प्रकार डालने हैं। जैसे मैंने यहाँ पे ये आपके सामने एक ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने हैं, उसके बाद में कैप्चा कोड डालने हैं। उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का एक पेज खुलेगा जिसमें ऑलरेडी सारी डिटेल्स वगैरह भरी हुई रहेगी। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको ये सारी डिटेल्स वगैरह एक बार फिर से चेक कर लेनी है। उसके बाद में आप लोग जिस भी कैटेगरी के लिए आप फॉर्म भरना चाह रहे हो उसके ऊपर आपको अप्लाई के ऊपर जाके क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पे आपको एक जीडी का फॉर्म अप्लाई करके दिखा रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पे जीडी के लिए यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक किया। जैसे ही मैं इस अप्लाई के ऊपर क्लिक करूंगा तो मेरे एक सामने इस प्रकार का एक और पेज खुलेगा। तो आपको यहाँ पे जाके कंटिन्यू करना है।
तो आपके सामने ये सारी डिटेल्स वगैरह यहाँ तक भरी हुई रहेगी। उसके बाद में आप लोगों को यहाँ से एक रिलीजन यानी धर्म चूज करना है। आप जिस भी धर्म के हो तो वो यहाँ पे जाके आपको चूज कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे एक हिंदू धर्म चूज किया है। उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पे क्लास चूज करनी है, तो आप लोगों को यहाँ पे क्लास के रूप में गुजराती चूज करनी है। उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पे एक फोटो अपलोड करनी है। फोटो की साइज पाँच के बी से लेके बीस के बी के बीच में होनी चाहिए। और यहाँ पे आपको एक सिग्नेचर भी अपलोड करना है। सिग्नेचर की जो साइज है वो पाँच के बी से दस के बी के बीच में होनी चाहिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे सेव और कंटिन्यू करना है आप लोगों को। जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का एक और पेज खुलेगा। इस पेज में आप लोगों को परमानेंट एड्रेस डालना है अपना, और स्थायी पते के समान ही दूसरा अपना पता होना चाहिए। जैसे आप लोगों ने यहाँ पे स्थायी पता में अपना पूरा एड्रेस, जो एड्रेस है वो अपना आधार कार्ड के अनुसार ही एड्रेस डालना है। और यहाँ पे विलेज डालना है, आपको सिटी टाउन डालना है। उसके बाद में आप लोगों को ये सारी राज्य कौन सा है, जिला कौन सा है, तहसील कौन सी है, पिन कोड कौन से है आपके, आपका जो नजदीकी पुलिस स्टेशन कौन सा लगता है, आपकी पोस्ट ऑफिस कौन सी है, ये सब कुछ डालने के बाद में आप लोगों को सेव एंड कंटिन्यू करना है। सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद में आप लोगों के सामने एक और पेज खुलेगा जिसमें आप लोगों से डिटेल्स मांगेंगे कि आप लोगों के पास में स्पोर्ट्स सर्टी है या नहीं, एन सी सी सर्टी है या नहीं। अगर आपके पास में नहीं है तो आप इन नो के ऊपर क्लिक करोगे, और अगर आपके पास स्पोर्ट्स सर्टी है तो आपको यहाँ पे यस पे जाके क्लिक करना है। जैसे आप यस के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास में यहाँ पे पूछा जाएगा कि आपके पास में कौन से लेवल का स्पोर्ट्स है। तो जैसे आप यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल का है, इंटरनेशनल लेवल का है, नेशनल लेवल पे आप खेले हो, या फिर स्टेट लेवल पे, या फिर या फिर आप यूनिवर्सिटी के थ्रू खेले हो। उसके बाद में आप लोगों से स्पोर्ट्स पोजीशन पूछा जाएगा कि आपके पास में फर्स्ट पोजीशन है या फिर सेकंड पोजीशन। अगर आपके पास फर्स्ट और सेकंड पोजीशन दोनों ही नहीं है तो आप यहाँ पे नो के ऊपर क्लिक करोगे। इसी प्रकार आपके पास में अगर एन सी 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 सर्टी है, ए सर्टी है, बी सर्टी है, कौन सा है, तो यहाँ पे यस पे क्लिक करोगे। यस पे क्लिक करने के बाद में आप लोगों से यहाँ से पूछा जाएगा कौन सी सर्टी है, तो वो आपको सर्टी चूज करके भरनी है। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे नो पे क्लिक कर सकते हो। नो ये सारी चीजें क्लिक करने के बाद में आपको सेव और कंटिन्यू पे आगे बढ़ना है। जैसे आप सेव और कंटिन्यू करोगे तो आपके सामने एजुकेशन डिटेल्स मांगेंगे। तो आपको एजुकेशन डिटेल्स में अगर आप कौन सी क्लास पास हो, अगर आप आठ पास हो, दस पास हो, बारह पास हो, कौन सी पास हो, तो आपको यहाँ पे आप दस पास हो तो यहाँ पे आपको दस सेलेक्ट करना है, और अगर आप बारह पास हो, बारह कौन से साइंस से हो, आर्ट्स से हो, कॉमर्स से हो या फिर किससे हो, अगर आप यहाँ पे दस पास हो तो दस पास का चूज करना है। उसके बाद में आप कौन से बोर्ड से पास हो, अगर आप ओपन बोर्ड से पास हो दस तो यहाँ पे अदर्स पे जाके क्लिक करना है, और अगर आप गुजरात बोर्ड से हो तो आपको स्टेट बोर्ड चूज करना है यहाँ पे। उसके बाद में यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपने दस और बारह कौन से साल में किया, अगर मान लो दस आपने दो हज़ार तीन में किया है, पाँच में किया है, तो आप यहाँ से जाके चूज कर सकते हो। उसके बाद में आप लोगों को नेक्स्ट कॉलम दिखाई दे रहा है रोल नंबर का। इस रोल नंबर में आप लोगों को जो आपकी सीट नंबर है वो डालने हैं, और नीचे सर्टिफिकेट नंबर दिखाई दे रहे हैं। उस सर्टिफिकेट नंबर में आपकी जो मार्कशीट में है ऊपर ही ऊपर बड़े बड़े अक्षरों में आपको सर्टिफिकेट नंबर दिखाई दे रहे हैं, वो डालने हैं। उसके बाद में ये सब कुछ डालने के बाद में आपको यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड पे क्लिक करोगे तो जो ये आपको एरो के साथ जो लाइन दिखाई दे रही है ये सारी डिटेल्स वगैरह आपकी इस प्रकार आएगी। उसके बाद में आप लोगों को ये सब्जेक्ट्स के सभी मार्क्स इसके अंदर डालने हैं। तो हर सब्जेक्ट वाइज जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके ये सब्जेक्ट सब्जेक्ट का कॉलम खुलेगा। आपको यहाँ पे एक सब्जेक्ट चूज करना है। चूज करने के बाद में आप लोगों को यहाँ पे उसके मार्क्स डालने हैं और कितने में से आपके ये मार्क्स आए हैं। ये सारी सब्जेक्ट वाइज डिटेल्स भरने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो आपको कौन सी कैटेगरी में आपको फॉर्म भरना है वो यहाँ पे आएगी। मान लो आपको जीडी में भरना है तो आप यहाँ पे कंटिन्यू कीजिए, अगर आपको चेंज करना है तो नीचे जाके चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे कंटिन्यू करोगे तो आपके सामने एक इस प्रकार का पेज खुलेगा। तो इसमें आप लोगों को अपनी सारी डिटेल्स वगैरह एक बार फिर से चेक करनी है, कहीं आपका नाम तो गलत नहीं भर दिया आपने, कहीं डेट ऑफ बर्थ, ये सारी डिटेल्स वगैरह एक बार आपको अच्छे से चेक करनी है, क्योंकि ये सारी डिटेल्स वगैरह आपने अच्छे से चेक नहीं की, कोई गलती हो गई तो आपका ये फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है। तो आपका ये एक बार ध्यान से आपको ये सारी डिटेल्स वगैरह चेक करने हैं। चेक करने के बाद में आपको फाइनल यहाँ से सबमिट करना है। अगर आप यहाँ से फॉर्म सबमिट करोगे तो ही आपका फॉर्म भरा हुआ माना जाएगा पूरा। आपने सबमिट नहीं किया है तो आपका इसका मतलब आपका फॉर्म पूरा भरा हुआ नहीं है।
Shriram academy tenth या ट्वेल्थ के बाद defence सर्विस क्षेत्र से जुड़ने के लिए भरोसेमंद नाम, जहां defence में चुने जाने की तैयारी के लिए नहीं देनी पड़ती है बड़ी बड़ी फीस। Shriram Academy दो हज़ार पंद्रह से करवाता है army, airforce, navy, S S C, constable, G P S C exam की तैयारी। ट्रेनिंग के बाद आप defence और सिविल सर्विसेज में हो सकते हैं भर्ती। Airforce, navy, N D A, army की गारंटी बैच के लिए Shriram Academy का जुड़े Shriram Academy से और देश की सेवा के साथ बनाए अपना career. Contact seven six nine double eight one three triple two seven four nine double zero four two nine double eight.